hi friends, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर करने जा रही हूँ dahi vada की रेसिपी जो बहुत टेस्टी बनते हैं और एकदम मुंह में घुल जाने वाले बनते हैं। तो ये किस तरह से बनेंगे तो उसके लिए यहाँ आपको यहाँ पर मेरी वीडियो को एंड तक देखना होगा, तभी आपको समझ में आएगा कि किस तरह से बनते हैं। आगे मैं आपको इसके सारे सीक्रेट्स बताऊँगी, तो चलिए देखते हैं। उसके लिए यहाँ पर हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर हमने ले लिए उड़द की दाल। इसको हमने रात भर के लिए भिगोने के लिए रख दिया था, चार पांच पानी से अच्छी तरह से धोकर। उसके बाद यहाँ पर मूंग की दाल को भी ले लिया, इसे भी अच्छी तरह से धोकर और रात भर के लिए इसको भी भीगने के लिए रख दिया था। और उसके बाद हमने इसका सुबह में इसका पानी निकाल कर इसे भी दो तीन पानी से अच्छे से धो कर लिया है। तो आपको इसी तरह से करना है। तो देखिए इस बाउल से मैंने लिया है, यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी उड़द की दाल ली है और हाफ़ कटोरी यहाँ पर मैंने मूंग की दाल ली है। तो इसी मेजरमेंट से आपको भी लेना है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको पीस लेंगे अच्छी तरह से, एकदम बारीक नहीं पीसना है, हल्का दरदरा सा पीसना है। तो चलिए इसको पीस लेते हैं और उसके बाद हम इसको मूंग की दाल को पीसेंगे। पहले हम उड़द की दाल को पीस लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने उड़द की दाल को अच्छी तरह से पीस लिया है। देखिए इस तरह से आपको पीसना है। उसके बाद हम इसे इस बाउल में निकाल लेंगे। तो देखिए मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से इसको पीसना है। तो देखिए इस तरह से पीसना है। देखिए हल्की सी दरदरी सी, हल्का दरदरापन इसमें रहना चाहिए, एकदम बारीक नहीं पीसना है। तो उसके बाद हम पीस लेंगे मूंग की दाल। मूंग की दाल को हमको एकदम बारीक पीस लेना है। तो चलिए पीस लेते हैं इसको भी। तो देखिए मूंग की दाल भी हमने पीस ली है। देखिए मूंग की दाल को एकदम बारीक पीसना है और इसमें हम मूंग की दाल को भी डाल देंगे पूरी। तो देखिए मूंग की दाल एकदम बारीक पीस ली और उड़द की दाल को थोड़ा सा दरदरा सा ही पीसा है। तो इसी तरह से आपको भी पीस लेना है। तो चलिए अब इनको मिक्स करते हैं। यही बहुत मेहनत का काम है इसको मिक्स करने का। उसके बाद ही जो हमारे उड़द dahi vada हैं बहुत टेस्टी, सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले बनेंगे। इसी से बनेंगे। हमको इसके अंदर कुछ भी ऐड नहीं करना है, सोडा वगैरह कुछ भी नहीं। बस इसको इस तरह से हिलाते रहना है एक ही डायरेक्शन में, उसी से जो हमारे dahi vada एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी बनेंगे। तो देखिए अभी मैं इसको हाथ से गिरा रही हूँ तो ये गिर जा रहे हैं। मैं आगे आपको बताऊंगी कि ये जब हम इसको मिक्स करते रहेंगे तो ये हमारे हाथ से बिल्कुल भी नहीं गिरेंगे। तो उसके लिए मेरी वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना होगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो देखिए इसको इस तरह से अच्छे से मिक्स करते रहना है। कम से कम इसको हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए कंटिन्यूसली मिलाते रहेंगे। इसी तरह से हाथ से फेंटते रहेंगे, फेंटते रहेंगे। उसी उसी के बाद जो है हमारा dahi vada का बैटर जो एकदम फ्लफ़ी बनेगा। तो देखिए मैं इसको बीस मिनट से कंटिन्यूसली मिलाते रह रही थी, फेंटते रह रही हूँ, फेंटते रह रही हूँ। उसके बाद हमारा जो बैटर रेडी होगा। देखिए अभी भी मैं हाथ से गिरा रही तो ये गिर रहा है, अभी हमारा बैटर रेडी नहीं हुआ है। मैंने इसे बीस मिनट फेंटा, उसके बाद हमारा बैटर जो है वो रेडी हो गया था। तो देखिए इसके बाद भी हमें इसको कंटिन्यूसली हिलाते रहना है। तो इसके बाद हम थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने हिसाब से इसमें डाल देना। तो देखिए नमक डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से और फेंटते रहेंगे।
तो यही मेहनत का काम है इसमें, लेकिन मेहनत के बाद जो हमारे दही वड़े बनेंगे ना तो बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जर एकदम मुँह में घुल जाने वाले बनेंगे। तो देखिए, अब मैं इसको हाथ से गिरा रही हूँ, देखिए तो ये नहीं गिर रहा है। देख रहे हो आप लोग? पहले मैं इसको हाथ से झटक रही थी तो एकदम से गिर जा रहा था, लेकिन अब ये नहीं गिर रहा है। देखिए, हमारा बैटर अब रेडी हो चुका है। देख रहे हो आप? तो इस तरह से आपको भी फेंटते रहना है तो आपका भी बैटर बिल्कुल इसी तरह से बनकर तैयार होगा। देखिए, मैं इसको अब ज़मीन पर भी आपको गिरा के दिखाऊँगी, ये नहीं गिरेगा मेरे हाथ से। देख रहे हो कितना फ्लफ़ी बना है। तो ये हाथ से इसी तरह से फेंटने की वजह से होता है। देखिए, मैं ज़मीन पर भी गिरा रही हूँ तो ये नहीं गिर रहा है। अगर अभी मैं आपको अपना बाउल भी उल्टा करके दिखाऊँगी तो ये नहीं गिरेगा। देख रहे हो कितना फ्लफ़ी बना है। तो आपको इसी तरह से करते रहना है तो आपका भी बैटर जो इसी तरह से फ्लफ़ी बनेगा। यही एक मेहनत है। मेहनत के बाद आपके जो दही वड़े बनेंगे ना तो आप भी आ, बस इसको खाते रह जाएँगे और जो भी आपके घर में आपके फैमिली वाले या कोई मेहमान आए खाएँगे तो आपकी तारीफ़ें करते रह जाएँगे। तो देखिए उसके लिए यहाँ पर हमने अब ले लिया है दही। दही जो है इसमें अब दही में हमने चीनी डाल दी है। मैंने हाफ़ के जी से थोड़ा कम दही लिया है। उसके अंदर मैंने इस पहले छः से सात चम्मच चीनी डाल दी थी, लेकिन उसके बाद फीका था तो फिर से मैंने इसमें पाँच से छः चम्मच और चीनी डाल दी है। चीनी आप अपने हिसाब से डाल देना। तो देखिए यहाँ पर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया ये पानी भी मैंने ले लिया। इसी में हमको इसको डिप करना है, इसको दही बड़े फ्राई होने के बाद पानी में डाल देना है। तो देखिए यहाँ थोड़ा सा पानी ले लेना एक कटोरी में और हाथ को इस तरह से पानी में भिगा कर उसके बाद ही जो दही वड़े का जो वड़े बनाएँगे हम, उसके बाद ऑयल में डालना तो वो हाथ में नहीं चिपकेंगे। तो आपको इस तरह से कर लेना है। तो देखिए हमारे जो आ, ये जो दही वड़े के जो वड़े हैं वो फ्राई हो रहे हैं। तो देखिए इस तरह से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम निकाल लेंगे इसको तो इस पानी में डाल देंगे। तो पानी में मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद इसमें डाल देना। तो देखिए फिर से मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। इसी तरह से आपको सारे जो दही वड़े के वड़े हैं इसको फ्राई कर लेना है। गोल्डन ब्राउन होने के बाद ही हम उसको निकाल लेंगे। तो देखिए अब ये फ्राई हो चुके हैं, ये गोल्डन ब्राउन हो गए अब हम इसको भी निकाल लेंगे इस प्लेट में और प्लेट में निकल, निकालने के बाद डायरेक्ट हम इसको इसको पानी में डाल देना है तुरंत ही। तो देखिए अब ये भी हमने इसमें डाल दिए सारे और इसको इस तरह से ऊपर नीचे करते रहना है। तो देखिए हमारा बैटर कितना फूला था, हमने इसमें सोडा कुछ भी नहीं डाला था, सोडा वगैरह। उसके बाद भी कितना फ्लफ़ी बना है। तो देखिए सारे हमने अब फ्राई कर लेना है इसी तरह से और इस पानी में डाल देना है।
तो हमारे जो सारे दही वड़े अब रेडी हो गए ऑलमोस्ट। तो देखिए पानी में भिगाने के बाद इसका कलर कितना चेंज हो गया है। तो इसको भी हम डाल देंगे पानी में और पानी में डालने के बाद कम से कम इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए इसको भिगो के रख देना है। तो देखिए अब हमारे दही वड़े भीग कर तैयार हो गए। अब हम थोड़ा सा इसका पानी हल्के हाथों से इस तरह से निचोड़ लेंगे और उसके बाद इसको दही में डालते जाएंगे। तो इसी तरह से आपको भी करना है। देखिए कितने फूल गए ना ये दही वड़े, पानी में जाने के बाद ये बहुत फूल जाते हैं। उसके बाद थोड़ा पानी निचोड़ लेना इस तरह से और दही दही में इसको डालते रहना। तो सारे दही वड़े हम इसके अंदर डाल देंगे इस दही में इस वड़े को। तो देखिए इस तरह से इसको दही के अंदर इस तरह से भिगो देना अच्छी तरह से। और अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे कम से कम एक डेढ़ घंटे के लिए। उसके बाद ये ठंडे हो जाएंगे। ठंडे ठंडे दही दही वड़े बहुत टेस्टी लगते हैं। तो देखिए हमारे दही वड़े जो तैयार है, हमने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। और अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा नमक और अब इसके बाद डाल देंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर। अगर आपके पास चाट मसाला है तो आप सिर्फ और सिर्फ चाट मसाला इसमें डाल देना, लेकिन मेरे पास यहाँ पर चाट मसाला अवेलेबल नहीं था इसलिए मैं सारे मसाले डाल रही हूँ। लेकिन मसाले डालने से भी बहुत टेस्टी टेस्टी लगते हैं। तो देखिए उसके बाद थोड़ा सा हम डाल देंगे काला नमक और थोड़ी सी हमने इसमें काली मिर्च भी डाल दी है और थोड़ा सा हरा धनिया, ये धनिए का पाउडर डाल देंगे और लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे थोड़ी सी। अगर आपके पास इमली की चटनी तो वो भी डाल देना, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। लेकिन मैंने इसे ऐसे ही बनाया है, मैंने इसमें इमली की चटनी नहीं डाली, ऐसे भी बहुत टेस्टी बनते हैं। तो चलिए बनाइए आप लोग भी ये टेस्टी सॉफ्ट स्पॉन्जी दही वड़े, बहुत टेस्टी बनते हैं और एकदम मुंह में घुल जाने वाले बनते हैं। तो आप लोग भी मेरी इस ट्रिक से ज़रूर बनाना, आपके भी दही वड़े बहुत टेस्टी बनेंगे। तो चलिए बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए इसे अपने पूरे फैमिली के साथ। तो चलिए अल्लाह हाफिज़।